Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ रवा इडली की रेसिपी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कटोरी सूजी ली है, 200 ग्राम सूजी है ये। जिस कटोरी से मैंने सूजी ली है उसी साइज़ की कटोरी से मैंने एक कटोरी दही ले लिया है। दही करीब 250 ग्राम होगी। यहाँ पर मैं कुछ सब्जियाँ मिला रही हूँ। शिमला मिर्च है कटी हुई, गाजर है और थोड़ी सी धनिया की पत्ती है। ये सब हम मिला देंगे, इसमें डाल देंगे। chilly flakes मैं डाल रही हूँ इसमें, नमक भी डाल दूँगी स्वाद के हिसाब से। थोड़ा सा पानी मिलाकर यहाँ पर हम एक बैटर तैयार कर लेंगे। अभी हमें बैटर की कंसिस्टेंसी जो है वो एडजस्ट नहीं करनी है, सिर्फ पानी मिलाकर रख देंगे इसमें थोड़ा सा एक घोल बनाकर, और सूजी उस थोड़ी देर तक पहले फूल जाएगी, 25 मिनट तक जब रेस्ट करने के बाद तब फिर उसे उसकी कंसिस्टेंसी ठीक करके उसे यूज़ करेंगे। तो इसे रेस्ट पर रख देते हैं। मैं यहाँ बनाने वाली हूँ इडली के लिए दो तरह की चटनी, एक नारियल और चना दाल की चटनी और दूसरी प्याज टमाटर, उसके साथ मैं चना दाल वगैरह भी मिलाऊंगी। तो दो तरह की चटनी मैं यहाँ बनाने वाली हूँ। तो चलिए देख लेते हैं। चना का दाल जो है चने के वो ले लिया है मैंने, लहसुन की कलियाँ ले ली हैं 8-10, एक बड़े प्याज को मैंने स्लाइस कर लिया है, कच्चा नारियल ले लिया है मैंने। कच्चे नारियल आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से, जिस हिसाब से आपको टेस्ट पसंद हो। Dry red chillies ले ली है और दो टमाटर medium size के मैंने ले लिए हैं। यहाँ पर मैंने mustard oil जो है पैन में डालकर गरम कर दिया है। अब चने की दाल को डाल देते हैं इसमें। पूरा नहीं डाल रही हूँ मैं, 60% डाल रही हूँ, बाकी का 40% मैं टमाटर की चटनी में इस्तेमाल करूँगी। टमाटर की चटनी बिना चना दाल के भी बनती है, लेकिन मुझे चना दाल डालकर अच्छा लगता है इसलिए मैं डाल रही हूँ इसमें। लहसुन की कलियाँ आप इसमें डाल देंगे और लाल मिर्च भी मैंने डाल दी थी और इसे 3-4 मिनट पका लिया था। अब दूसरे, दूसरी चटनी की तैयारी करते हैं। टमाटर की जो चटनी बनेगी उसकी, इसके लिए मैंने इसमें थोड़ा सा तेल बचा हुआ था, थोड़ा और डाल लिया था। प्याज डाल दिया है, लाल मिर्च डाल दी है मैंने, चने की दाल जो है 40% बची हुई वो डाल देंगे।
लहसुन की कलियाँ जो हैं, चार पाँच पीस वो भी डाल देंगे और थोड़ी देर इसे पका लेंगे। जब तक प्याज और टमाटर फिफ्टी परसेंट गल ना जाए, तब तक हम पका लेंगे। फिफ्टी परसेंट ही गलाना है हमें। ये देखिए, फिफ्टी परसेंट गल चुकी है। अब इसे ठंडा होने देते हैं और सबसे पहले नारियल की चटनी तैयार कर लेते हैं। चने की दाल, लहसुन और लाल मिर्च ये सब डाल देते हैं जो हमने फ्राई की थी। नारियल डाल देंगे, कच्चा नारियल है ये, कच्चा नारियल डाल देंगे इसमें। कम ज़्यादा आपको जितनी अच्छी लगती है उस हिसाब से डालिए। नमक और पानी डालकर इसे कम ही पानी डालेंगे शुरुआत में। जब थोड़ा सा ये पिस जाएगा तो थोड़ा सा पानी और डालकर चटनी बना लेंगे अच्छे से। मैंने पीस लिया है, दोबारा पानी डालकर थोड़ा अच्छे से पीसा है इसे। एक बार कम डाली, कम पानी डालकर पीसा था, अभी उसके बाद फिर थोड़ा पानी और ऐड किया। अब हम तैयार करेंगे दूसरी चटनी, टमाटर और प्याज वाली चटनी। ये क्वांटिटी में ज़्यादा है इसलिए मैं इसे दो बार करके पीसूँगी। इसमें भी नमक और पानी ऐड कर देंगे। पहले इसमें कम पानी डालकर पीसेंगे और फिर उसके बाद थोड़ा और पानी मिलाकर पीस लेंगे। इस तरह से चटनी तैयार कर लेंगे। ये दोनों चटनी हो गई है तैयार। अब इसके तड़के की तैयारी करते हैं। इसके तड़के के लिए मैंने एक पैन चढ़ा दिया है, उसमें mustard oil डाल दिया है। गरम हो चुकी है तेल। अब मैं तेल में सरसों के दाने डाल दूँगी। मैं पीला सरसों इस्तेमाल कर रही हूँ, आप काला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिर्च डाल दूँगी, करी पत्ता। अब दोनों चटनी पर तड़का लगा लेते हैं। बैटर को रेस्ट करते हुए 25 मिनट हो चुके हैं। हम देख लेते हैं, बैटर एकदम सेट हो गया है, अच्छे से गाढ़ा हो गया है और सूजी अच्छी तरीके से फूल चुकी है। थोड़ा सा पानी और मैं ऐड कर रही हूँ, एकदम थोड़ा सा, क्योंकि बैटर को हमें पतला बिल्कुल नहीं करना है। बैटर जो है रवा इडली का वो गाढ़ा ही रहता है, पतला हो जाने से फिर वो इडली बनेगा नहीं सही से, इसलिए हमें गाढ़ा ही रखना है।
अभी मैं इसमें इनो नहीं मिलाऊंगी। बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख रहे हैं कितना थिक है ये, ऐसा ही रखा जाता है रवा इडली का। अभी मैं इसमें इनो नहीं मिलाऊंगी, इसे साइड कर दे रही हूँ, क्योंकि इनो मिलाकर बहुत ज़्यादा देर तक नहीं रखना होता है। बबल्स जब ख़त्म हो जाएंगे तो फिर इडली हमारी फूलेगी नहीं। तो मैं यहाँ पर ग्रीस कर ले रही हूँ idli stand को। पानी हमें रखना है idli stand से एक इंच नीचे, नहीं तो पानी जब उबलेगी तो फिर ये नीचे की जो इडली है वो ख़राब हो जाएगी। तो बड़ा कुकर हो या छोटा कुकर हो, पानी इतना ही रखना है कि idli stand से एक इंच नीचे होना चाहिए। अब मैं मिला देती हूँ इसमें इनो। दो पाउच मैं नहीं मिलाऊंगी इसमें, एक और दूसरे पाउच का आधा, यानी डेढ़ पाउच जो है मैं इनो का इस्तेमाल कर रही हूँ। इनो डालकर हमें बहुत ज़्यादा तेज़ फेंटना नहीं है, एकदम हल्के हाथों से इनो को बैटर में हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। एकदम स्लोली जो है हमें मिक्स करना है, ज़ोर से नहीं फेंटेंगे हम, नहीं तो बबल्स जो है वो ख़त्म हो जाएंगे। और बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगाना है, बस बैटर डाल देना है स्टैंड में और इसे कुक करने के लिए रख देना है। इसी तरह से मैं सारे स्टैंड में रख दूंगी बैटर को, डाल देना है इस तरह से। अब इसे कुकर में डाल देते हैं। पानी गर्म हो चुका है, खौल चुका है पानी। फ्लेम को मीडियम कर दूंगी और कवर लगा दूंगी ऊपर से ढक्कन। बिना विसल के हमें इसका ढक्कन ऊपर से लगा देना है, इस तरह से कि स्टीम बाहर ना आए। मीडियम फ्लेम पर इसे 20 मिनट पकाएंगे। 20 मिनट हो चुके हैं। मैं चेक कर लूँगी इडली बनी है या नहीं अच्छी तरह से। इडली हो चुकी है।
अब इसे निकाल लेना है, थोड़ी ठंडी हो गई है ये। आप नाइफ से या फिर चम्मच के हेल्प से इसे निकाल सकते हैं, जिससे आपको आसानी हो। मुझे चम्मच से आसानी होती है, इसलिए इसके एजेस को थोड़ा सा लूज़ कर लें और उसके बाद इसे निकाल लें। ऑयल से अच्छी तरह से ग्रीस करना होता है, फिर यह आसानी से निकल जाती है। इसलिए इडली को जब, बैटर को जब भी डालें, अच्छी तरह से स्टैंड को ग्रीस कर लें, जिससे ये ईज़िली निकल सके कुक होने के बाद। देखिए, इडली एकदम सॉफ्ट और जालीदार बनी है। इसी तरह से मैं सारी इडली निकाल लूँगी। मैंने निकाल ली है सारी इडलियाँ। बहुत ही स्पंजी बनी है इडली और ये दो तरह की चटनी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। मैं आपको दिखाती हूँ इडली कितनी सॉफ्ट और स्पंजी बनी है। ये देखिए, एकदम सॉफ्ट और स्पंजी है। बहुत ही आसान होती है ये रवा इडली बनाना, इसे बहुत आसान होता है और खाने में बहुत ही tasty होती है। आप भी ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। I hope आपको अच्छी लगेगी। मिलूँगी आपसे फिर एक नई रेसिपी में। तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.